अस्सलाम वालेकुम मोहतरम स्टूडेंट, कैसे हैं आप तमाम लोग? उम्मीद करता हूं कि सारे स्टूडेंट ठीक ठाक होंगे। फाइनली मैं क्लास 10th के स्टूडेंट के लिए स्पेशली ये वीडियो जो बनाया जा रहा है Jharkhand board के लिए, मैं क्लास ट्वेल्थ का वीडियो बनाया था इससे पहले, तो मुझे वीडियो बनाने का बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ क्योंकि सारा सारा क्वेश्चन उसी में से आया हुआ था। इसलिए मैं आप लोगों के लिए भी क्लास 10th के स्टूडेंट के लिए भी Jharkhand board के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। बाकी अदर स्टेट से जो भी स्टूडेंट आप लोग देख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। लगभग मैं एनसीईआरटी पैटर्न में क्वेश्चन है और लगभग सबका मैच होता है, लेकिन स्पेशली ये वीडियो जो है Jharkhand board के लिए देख पा रहा हूँ कि सारे स्टूडेंट मॉडल क्वेश्चन for class 10th exam 2023, ठीक है। ये क्वेश्चन पेपर आपका आ चुका है और बिल्कुल हूबहू क्वेश्चन आपका जो है एग्जाम में इसी से टकराने वाला है, सारा का सारा क्वेश्चन इसी से आने वाला है, ठीक है। इसलिए आप लोग पूरा कंप्लीट लेक्चर को देख लेंगे। अगर आपका डिमांड रहता है तो मैं और भी वीडियो लाने के लिए आपका कोशिश करूंगा, ठीक है। अगर आप लोगों का ख्वाहिश है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। देख, देख पा रहा हूँ सारे स्टूडेंट फुल मार्क्स 40 का और सब्जेक्ट उर्दू 1 घंटा 30 मिनट आपके पास जो है टाइम दिए, दे, दे रखा है, ठीक है। देख पा रहे होंगे एमसीक्यूज मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। देख, आ, सबसे पहले हम लोग कुछ नियम शर्त को देख लेते हैं। क्या कह रहा है कि मारूजी सवालात यानी ऑब्जेक्टिव सवालात, ठीक है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कह रहा है कि सभी मारूजी सवालात यानी सभी ऑब्जेक्टिव सवालात जो है लाजिमी है, सभी सवाल का जवाब जो है आपको देना लाजिमी है। आगे कह रहा है सवालों की कुल तादाद, कुल तादाद यानी कुल गिनती जो है 40 है, यानी टोटल सवाल की संख्या जो है 40 है। हर सवाल के 4 मुतबादिल जवाब दिए गए हैं, हर सवाल के जो है ना आपका 4 ऑप्शन दिए गए हैं और 4 में से जो सही है वो आप लोगों को चुनना है, भरना है। फाइनली मैं आपका सारा का सारा आंसर देने वाला हूँ, आप लोग टेंशन लेने की जरूरत नहीं है आप लोगों को, ठीक है। देख पा रहा हूँ क्या कह रहा है कि सही जवाब का इंतखाब करें, यानी सही जवाब को चुनें। इंतखाब का मतलब होता है चुनना, सही जवाब का इंतखाब करें। हर सवाल की कीमत यानी हर सवाल में आपको एक नंबर मिलेगा, हर सवाल की कीमत जो है एक है। आइए फाइनली हम लोग स्टार्ट करते हैं आज किस क्लास को। सबसे पहला क्वेश्चन आपके पास है, क्वेश्चन नंबर 1 में पूछ रखा है कि राजेंद्र सिंह बेदी का कौन सा अफसाना आपके निसाब में शामिल है। ऑप्शन है ला जोनान, ला जोनती भोल, आ, भोला, उसके बाद अपने दुख मुझे दे दो गरन। आपका चार ऑप्शन है, चार ऑप्शन में सही आंसर क्या होगा? आपको अगर जवाब पता है फटाफट से आप लोग कमेंट सेक्शन में जवाब लिखें, ठीक है। फाइनली इसका राइट आंसर की बात करें, ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा, भोला हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा? भोला जो है आपके आ, राजेंद्र सिंह बेदी का जो है अफसाना आपके निसाब में, आपकी किताब में जो शामिल है तो उसका नाम है भोला, ठीक है। आप लोग ध्यान रखना। और इसके राइटर, इनके मुसन्निफ, इसके लेखक कौन है? राजेंद्र सिंह बेदी है, ठीक है। चलो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके पास क्वेश्चन नंबर 2 पूछ रखा है, अफसाना आ, नया कानून के मुसन्निफ कौन है, यानी राइटर कौन है, इसके लेखक, इसके मुसन्निफ कौन है, ठीक है, पूछ रखा है आप लोगों को। देखो राजेंद्र सिंह बेदी, सादत हसन मंटू, उसके बाद मुंशी प्रेमचंद, हयातुल्लाह अंसारी। बताइए क्वेश्चन नंबर 2 का सही आंसर क्या होगा। फाइनली आप लोगों का ऑप्शन आ चुका है, option number B Saadat Hasan Manto बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। देखो 3 नंबर क्वेश्चन आपके पास, अफसाना भीख अफसाना जो है भीख का मरकजी किरदार कौन है? सवाल नंबर तीन का परफेक्ट आंसर की बात करें, ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा और रजनी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए वाले का बिल्कुल परफेक्ट हो रहा है। देखो अगला क्वेश्चन आपके पास चार नंबर पूछ रखा है, सर सैयद का बचपन किस सवाने सवाने की किताब से माखूज है, लिया गया है, ठीक है। सर सैयद का बचपन जो है किस आ, किताब से जो है ली गई है, तो आप लोगों को बताना है। चार नंबर क्वेश्चन का परफेक्ट आंसर की बात करें, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा हयात जावेद से ली गई है, ठीक है। इसके सर सैयद के बचपन का सवाल है जो हयात जावेद से ली गई है। और डिफरेंट टाइप का ऑप्शन आप लोग ऑप्शन को देख लेना, ठीक है, नहीं तो ज़्यादा वक्त लग जाएगा ऑप्शन देखें तुम लोग। देखो पांच नंबर क्वेश्चन आपके पास, ड्रामा किस जुबान का लफ्ज़ है? इतालवी, फ्रांसीसी, यूनानी या फिर जर्मन। सवाल नंबर पांच का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, क्या हो जाएगा? यूनानी हो जाएगा, ठीक है। देखो छह नंबर क्वेश्चन आपके पास है, पूछ रखा है नसरी अदब की किस सिन्फ मुसन्निफ किस सिन्फ में जो है मुसन्निफ यानी राइटर अपनी ज़िंदगी का हाल बयान करता है, अपनी ज़िंदगी का जो है हाल बयान करता है। ऑप्शन आपके पास है मजमून, आप बीती, अफसाना या फिर सवाना है। सवाल नंबर छः का सही आंसर की बात करें, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा आपका आप बीती हो जाएगा। सात नंबर क्वेश्चन आपके पास है, उर्दू में मजमून निगारी का आगाज़ किस आ, किन से होता है? सवाल नंबर सात का सही आंसर की बात करें, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सर सैयद अहमद खान से जो है मजमून लिखना जो है स्टार्ट होता है, इसी से जो है इसी से आगाज होता है, इब्तिदा होता है, ठीक है, शुरुआत होती है, ठीक है। देखो आठ नंबर क्वेश्चन आपके पास पूछ रखा है, क्या पूछ रखा है कि मख, मखलूत जुबान के मजमून निगार कौन है, ठीक है। तो ऑप्शन आपके पास सर सैयद अहमद खान, मौलवी अब्दुल हक, उसके बाद मौलाना हाली, उसके बाद शिबली नुमानी, ठीक है। आपके पास डिफरेंट टाइप का ऑप्शन है, आप लोग बताएं इसका सही आंसर क्या होगा। फटाफट से आप लोग जवाब देने की कोशिश करेंगे। क्वेश्चन नंबर आठ का फाइनली राइट आंसर की बात करें, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। जितने स्टूडेंट ऑप्शन बी दे रखे हैं मौलवी अब्दुल हक, बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। नाइन नंबर क्वेश्चन आपके पास पूछ रखा है, क्या पूछ रखा है? आल अहमद सरवर ने आपके निसाब में किन आ, किन का मजमून पेश किया है? आल अहमद सरवर ने आपके निसाब में जो लिखा है तो किसका मजमून है वो? नाइन नंबर क्वेश्चन का perfect answer option number C हो जाएगा, चकबस्त लखनवी। क्या हो जाएगा? चकबस्त लखनवी का जो है मजमून लिखा है आल अहमद सरवर, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। दस नंबर क्वेश्चन आपके पास पूछ रखा है, क्या पूछ रखा है कि आपके निसाब में किन का मजमून शामिल नहीं है? देखो दस नंबर क्वेश्चन का परफेक्ट आंसर की बात करें, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, शिबली नुमानी का जो है आपके निसाब में शामिल नहीं है। शिबली नुमानी का मजमून जो है हमारे बिहार बोर्ड में जो है लिखे उनके राइटर शिबली नुमानी है, लेकिन यहाँ पे सारा जो है आल अहमद सरवर, इब्न इंशा, मोहम्मद असलम परवेज़, ये सारा जो है राइटर जो है ना, ये सारा का सारा राइटर आपके निसाब में मजमून लिखा है, लेकिन शिबली नुमानी नहीं लिखा है, ठीक है। देखो आगे क्वेश्चन देखते हैं, ग्यारह नंबर पे पूछ रखा है गजल का आखिरी शेर क्या कहलाता है? गजल में जो है आखिरी शेर जो होता है वो आखिरी शेर को क्या कहते हैं? मक्ता कहलाते हैं, जिसमें शायर अपना नाम लिखता है और उस नाम को तखल्लुस कहते हैं। जैसे असदुल्ला खां गालिब। असदुल्ला खां गालिब जो है ना, अपने शेर व शायरी में गालिब लिखा करते थे। तो ये जो है, ये नाम क्या हो गया आपका? तखल्लुस हो गया, ठीक है। तो तखल्लुस किस में इस्तेमाल करते हैं? मक्ता वाला शेर में। तो देखो मक्ता कहाँ होता है? लास्ट वाला शेर को मक्ता का शेर कहते हैं। शायर लोग नात वगैरह पढ़ते हैं तो आप लोग सुनते होंगे ना कि मक्ता मुलाजा फरमाए, या फिर मक्ता का शेर मैं आप लोगों तक पहुंचा रहा हूँ, समाप्त करें, इस तरह करके होता है, ठीक है। तो ग्यारह नंबर क्वेश्चन का फाइनली राइट आंसर की बात करें ऑप्शन नंबर बी यानी मक्ता हो जाएगा। चलो बारह नंबर क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह है, मिर्जा मोहम्मद रफ़ी अपना जो है तखल्लुस क्या लिखा करते थे? ऑप्शन है दर्द, मखदूम, सौदा, अनीस। सवाल नंबर बारह का सही आंसर की बात करें ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा, सौदा लिखा करते थे। देखो तेरह नंबर क्वेश्चन आपके पास है, लाई हयात आए फजा कजाले चली चले, ठीक है, कजाले चली चली के शायर के शेर का मिसरा है, यानी शायर जो है किस शायर के शेर का मिसरा है, ये जो है आ, कौन सा शायर ये वाला मिसरा लिखे हैं, लाई हयात आए, ठीक है, और आगे कह रहा है कि कजाले चली चले, तो ये इसके राइटर कौन है, इसके मुसन्निफ, इसके लेखक कौन है, आप लोगों को ये बताना है। तेरह नंबर क्वेश्चन का finally right answer option number B हो जाएगा, ज़ौक है। इसके राइटर कौन है भाई? ज़ौक, ठीक है। देखो चौदह नंबर क्वेश्चन आपके पास है, आपके निसाब में शामिल गज़लों में रदीफ है, है हम का इस्तेमाल किस शायर ने किया है? चौदह नंबर क्वेश्चन का सही आंसर की बात करें ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, शाद ने इस्तेमाल किया है, ठीक है। पंद्रह नंबर क्वेश्चन आपके पास है, अकबर इलाहाबादी ने अपनी नज्म में कहाँ के दरबार का जलवा पेश किया है? क्वेश्चन नंबर पंद्रह का ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा, क्या हो जाएगा? दिल्ली का। देखो सोलह नंबर क्वेश्चन आपके पास है, मोहम्मद इकबाल की कौन सी नज्म आपके निसाब में शामिल है? सोलह नंबर क्वेश्चन का परफेक्ट आंसर की बात करें ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, हकीकत हुस्न हो जाएगा, ठीक है। सत्रह नंबर क्वेश्चन आपके पास, जोश मलीह आबादी की नज्म का अनुमान क्या है? सत्रह नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, क्या हो जाएगा? गर्मी और देहाती बाजार, ठीक है। देखो अठारह नंबर क्वेश्चन आपके पास है, कैफी अज़मी ने नज्म आंधी किससे मुतासिर होकर लिखी है? अठारह नंबर क्वेश्चन का परफेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा, जंग आज़ादी हो जाएगा, ठीक है, जंग आज़ादी। देखो उन्नीस नंबर क्वेश्चन आपके पास, रुबाई में कितने मिसरे होते हैं? और रुबाई जो है दरअसल आपका अरबा से आया है, कहां से आया है भाई? अरबा से। अरबा का मतलब क्या होता है? चार। आप लोग अगर नमाज पढ़ते होंगे तो आप लोगों को तरीका मालूम होगा, अरबा कहाँ लगाते हैं, जहाँ पे चार रकत नमाज पढ़ते हैं। जैसे मान लीजिए हम लोग असर की नमाज पढ़ते हैं तो हम लोग क्या लगाएंगे कि नवैतु अन उसल्लिया लिल्लाहि ताला अरबा अरबा रकअती सलातिल असर, ठीक है। फ़र्ज़ अगर पढ़ेंगे तो आप लोग लगा देते हैं फ़र्ज़ फ़र्ज़ुल्लाहि ताला मुतवज्जिहन इला ज़हतिल काबति शरीफत अल्लाहु अकबर, ठीक है। तो इसी तरह आप लोग क्या लगाए, कहने का मतलब ये है कि अरबा लगाते हैं, अरबा का मतलब होता है चार, इसलिए आपका ऑप्शन सी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। रुबाई में कितने मिसरे होते हैं? चार मिसरे होते हैं रुबाई में, ठीक है। फाइनली 19 नंबर क्वेश्चन का जितने स्टूडेंट ऑप्शन नंबर सी दिए हैं चार, बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। देखो आगे क्वेश्चन आपके पास 20 नंबर पे, आपके निसाब में किसी सॉरी आपके निसाब में जो किस एक रुबाई को रुबाई शामिल नहीं है, किस रुबाई को जो है, रुबाई गो को जो है, सॉरी क्या कह रहा है, आपके निसाब में किस आ, किस एक रुबाई गो कार सॉरी रुबाई गो आ, गो का जो है रुबाई, रुबाई गो यानी रुबाई गो का मतलब क्या हो गया आपका, यानी रुबाई गाने वाला, यानी रुबाई लिखने वाला, ठीक है। तो रुबाई शामिल नहीं है तो आप लोग बताइए अनीस का या फिर दबीर का या फिर महरूम का या फिर फराक का। तो 20 नंबर क्वेश्चन का सही आंसर की बात करें ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, दबीर का हो जाएगा। क्या हो जाएगा भाई? जितने स्टूडेंट दबीर दे रखे हैं ऑप्शन नंबर बी वाले का बिल्कुल परफेक्ट हो रहा है यहाँ पे, ठीक है। चलो थोड़ा सा जूम कर लेते हैं ताकि आप लोगों को और क्लियर दिखे। इक्कीस नंबर क्वेश्चन आपके पास पूछ रखा है, मुंशी प्रेमचंद का कौन सा अफसाना गुलजार उर्दू में शामिल है? ऑप्शन है कफन, बड़े घर की बेटी, उसके बाद गली डंडा, उसके बाद हज अकबर, यानी आपके निसाब में शामिल है। इक्कीस नंबर क्वेश्चन का परफेक्ट आंसर की बात करें ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? गली डंडा हो जाएगा। क्या हो जाएगा भाई? गली डंडा। बिल्कुल आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी वाले का बिल्कुल परफेक्ट है। देखो अगला क्वेश्चन बाईस नंबर पे क्या पूछ रखा है, ध्यान से देखेंगे। क्वेश्चन नंबर बाईस में पूछ रखा है कि प्रेमचंद कब पैदा हुए। क्वेश्चन नंबर बाईस का परफेक्ट आंसर की बात करें ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा, अठारह सौ अस्सी ईस्वी में जो है प्रेमचंद पैदा हुए थे। तेईस नंबर क्वेश्चन आपके पास पूछ रखा है, अजीम बेग चुगताई के अफसाने का अनुवान क्या है। तेईस नंबर क्वेश्चन का सही आंसर की बात करें ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी यानी फ़कीर हो जाएगा। देखो चौबीस नंबर क्वेश्चन आपके पास पूछ रखा है, कृष्णचंद्र की बुनियादी हैसियत नसरी अदब के किस सिन्फ से है। चौबीस नंबर क्वेश्चन का सही आंसर की बात करें ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, अफसाना हो जाएगा। पच्चीस नंबर क्वेश्चन आपके पास पूछ रखा है, गुलजार उर्दू में कौन एक अफसाना शामिल नहीं है? सुल्तान, फ़कीर, इन दीवा, इन दीवा देवता, उसके बाद भीख। सवाल नंबर पच्चीस का सही आंसर की बात करें ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, भीख हो जाएगा। देखो भाई, मैं काफ़ी मेहनत और मुशक्क़त के साथ आपके रिक्वेस्ट के मुताबिक ही मैं ये वीडियो लेकर के आया हूँ। अगर आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते हैं, अपने सभी फ्रेंड तक पहुँचाते हैं, और अगर आप लोगों का और डिमांड आता है तो मैं कोशिश करूँगा और भी वीडियो लाने का, ठीक है। इसलिए आप तमाम स्टूडेंट्स से मैं रिक्वेस्ट करूँगा वीडियो को लाइक करके अपने सभी फ्रेंड तक शेयर कर दो फटाफट से, और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ऑन करना लाजिमी है, तभी आपके पास जो है नोटिफिकेशन पहुंचेगा नेक्स्ट वीडियो का, ठीक है। चलो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, 26 नंबर क्वेश्चन की तरफ, और यहाँ पे 26 नंबर क्वेश्चन है, गुलजार उर्दू में किस एक खातून अफसाना निगार का अफसाना शामिल है। 26 नंबर क्वेश्चन का perfect answer option number A हो जाएगा, जीलानी बानू हो जाएगा। 27 नंबर क्वेश्चन आपके पास पूछ रखा है, मौलवी अब्दुल हक ने आ, मौलवी अब्दुल हक ने जो है गढ़ी का ला, आ, लाल जो है किसे कहा है? 27 नंबर क्वेश्चन का सही आंसर की बात करें ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्या हो जाएगा भाई? नूर खान हो जाएगा। 28 नंबर क्वेश्चन आपके पास पूछ रखा है अशरफ सबोखी ने गुलजार उर्दू में किसका खाका पेश किया है? 28 नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? मिर्ज़ा आ, चप, आ, क्या हो जाएगा आपका? चौकताई होना चाहिए, ठीक है, मिर्ज़ा चुगताई होगा। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे फाइनली राइट हो रहा है। उनतीस नंबर क्वेश्चन है, उर्दू की इब्तदा के मुतालिक किस माहिर लिसानियात ने ब्रिज भाषा को उर्दू की माँ करार दिया है? उनतीस नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, मोहम्मद हुसैन आज़ाद हो जाएगा, ठीक है। तीस नंबर क्वेश्चन आपके पास है, उर्दू किस जुबान का लफ्ज़ है? फ़ारसी, इतालवी, तुर्की या फिर अंग्रेज़ी? तीस नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर जितने स्टूडेंट यहाँ पे सी दे रखे हैं तुर्की जुबान का, बिल्कुल आप लोगों का परफेक्ट हो जाएगा। उर्दू किस जुबान का लफ्ज़ है तो आपका तुर्की जुबान का लफ्ज़ है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। इकतीस नंबर क्वेश्चन आपके पास पूछ रखा है, क्या पूछ रखा है? फोर्ट विलियम कॉलेज का आ, का जो है क़याम कब हुआ, यानी इसका आगाज़ कब हुआ था? फोर्ट विलियम कॉलेज का जो है आगाज़ कब हुआ, शुरुआत कब हुई थी, ठीक है। इकतीस नंबर का सही आंसर की बात करें ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, अठारह सौ ईस्वी में जो है क़याम हुआ था, ठीक है। बत्तीस नंबर क्वेश्चन आपके पास है, उर्दू के पहले शायर कौन माने जाते हैं? उर्दू के सबसे पहले जो है शायर वो कौन थे, किसको माने जाते हैं? बत्तीस नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, अमीर खुसरू जो है ना ये सबसे पहला शायर थे उर्दू के। बाकी ये जो है वली दकनी, मोहम्मद कुली कुतुब शाह, कोई नहीं, तो यहाँ पे ये सब सही नहीं होगा, आपका अमीर खुसरू हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तैंतीस नंबर क्वेश्चन आपके पास है, जदीद उर्दू यानी नया उर्दू, जदीद का मतलब होता है नया, नया उर्दू नज्म का आगाज़ यानी शुरुआत जो है किस शायर से हुआ है? जदीद नज़्म उर्दू नज़्म उर्दू उर्दू नज़्म का आगाज़ जो है किस शायर से हुआ है? तो ऑप्शन है नज़ीर अकबर आबादी, अकबर इलाहाबादी, अल्ताफ़ हुसैन हाली, उसके बाद फ़राक गोरखपुरी। तो तैंतीस नंबर क्वेश्चन का perfect answer option number C हो जाएगा अल्ताफ़ हुसैन हाली, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। चौंतीस नंबर क्वेश्चन आपके पास, ध्यान से देखेंगे। चौंतीस नंबर क्वेश्चन आपके पास है, उर्दू मजमून निगारी का बाकायदा आगाज जो है किन के हाथों हुआ था? चौंतीस नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सर सैयद अहमद खां हो जाएगा। पैंतीस नंबर क्वेश्चन आपके पास है, वह फेल जिसका फाइल यानी काम करने वाला मालूम हो क्या कहलाता है? वह फेल जिसका फाइल यानी काम करने वाला मालूम हो उसे क्या कहते हैं? ना ही फेल लाजिम कहते हैं, ना ही फेल नाकिस कहते हैं, ना ही ना ही फेल मजहूल कहते हैं। आपका परफेक्ट क्या होगा, बचा क्या आपका फेल मारूफ, तो फेल मारूफ हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, जिसमें काम करने वाला मालूम हो उसे फेल मारूफ कहते हैं, ठीक है। पैंतीस नंबर क्वेश्चन देख हो गया। चलो पैंतीस नंबर वह फेल जिसका फाइल आ, फाइल यानी काम करने वाला मालूम हो क्या कहलाते हैं, उसे फेल मारूफ कहलाते हैं। छत्तीस नंबर क्वेश्चन आपके पास पूछ रखा है, क्या पूछ रखा है, शायरी में किसी एक चीज़ को किसी दूसरी चीज़ के यकसा बताना क्या कहलाता है? तजाद, तलमी, इस्तियारा या फिर तशबीह। 36 नंबर क्वेश्चन का perfect answer option number D हो जाएगा, तशबीह हो जाएगा, ठीक है। सैंतीस नंबर क्वेश्चन आपके पास पूछ रखा है, क्या पूछ रखा है? मुहावरा जो है आपे से बाहर होना के क्या माना है? सैंतीस नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, क्या हो जाएगा? बेहद खुश या गुस्सा होना हो जाएगा, सॉरी सॉरी मुहावरा आपे से बाहर होना के क्या माना है? सैंतीस नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी, हाँ बिल्कुल सही है, क्या हो जाएगा? बेहद खुश या गुस्सा होना, बेहद खुश या फिर गुस्सा हो जाना, आपे से बाहर होना बेहद गुस्सा हो जाना होता है, ठीक है। अड़तीस नंबर क्वेश्चन देखो, बेबुनियाद बेबुनियाद जो है बात करना का मुहावरा क्या होगा? तो आपका ख्याली पुलाव पकाना बोलते हैं ना कि ख्याली पुलाव पका रहा है, यानी बेबुनियादी बात कर रहा है ये, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे परफेक्ट हो जाएगा। उनचालीस नंबर क्वेश्चन आपके पास, मुहावरा आम के आम गुठलियों के दाम के माना इनमें से क्या होगा? अब देखो पहले तो आम का दाम देता ही है, लेकिन गुठलियों का भी दाम सा, सारा बिल्कुल सिंपल सा मुहावरा है भाई। देखो दोहरा फायदा होना हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। आखिरी क्वेश्चन आपके पास है, मायूसी में छोटी मदद भी बड़ी लगती है, किस कहावत के माना हो सकते हैं? देखो ऑप्शन आपके पास डिफरेंट टाइप का दिया हुआ है। फाइनली 40 नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, डूबते को तिनका का सहारा हो जाएगा, ठीक है। मायूसी में छोटी मदद भी बड़ी लगती है, किस कहावत के माना है, माना हो सकते हैं? तो डूबते को तिनके का सहारा। फाइनली हम लोगों ने क्लास टेंथ के स्टूडेंट के लिए Jharkhand board के लिए मैं 40 क्वेश्चन एमसीक्यू यानी ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आप लोगों को कवर करा चुका हूँ, पढ़ा चुका हूँ, ठीक है। आप लोगों को अगर आज के क्लास अच्छा लगा है वीडियो को लाइक करके अपने सभी फ्रेंड तक शेयर कर दीजिए। अगर आप लोगों का डिमांड आता है, अगर आप लोग बोलते हैं नेक्स्ट वीडियो के लिए, तो मैं बहुत जल्द लेके आ रहा हूं आप लोगों के लिए नेक्स्ट वीडियो, ठीक है। तो आप लोग फटाफट से कमेंट सेक्शन में कमेंट करें, वीडियो को लाइक करके अपने सभी फ्रेंड तक भेज दें, फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन को ऑन कर लें, ठीक है। मिलते हैं एक अगली सेशन में, जब तक के लिए खुदा हाफिज़, अल्लाह हाफिज़, जय हिंद, जय भारत।